Hey friends, welcome to my channel ABROCKZZ Teams. तो कैसे हो आप सब? तो गाइस ये मैं एक मैच कवर करने वाला हूँ फुटबॉल प्रीमियर लीग का, जो कि साढ़े ग्यारह बजे खेला जाएगा BUR vs Leicester City के बीच एक घंटे छप्पन मिनट के बाद। तो इस मैच की फाइनल टीम आपको लाइनअप्स के बाद मिलेगी मेरे इस चैनल पर, जिसका नाम है ABROCKZZ Dream11 team, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है मेरे चैनल का। बस आपने कुछ नहीं करना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में विजिट करना है, आपको वहाँ पर मेरा चैनल दिख जाएगा। और एक बार विनिंग देख लो प्रीवियस मैचेस की, जिसमें कि अल्ट्रा विनिंग हुई है। अब भाई फिर आप बहुत बहुत मैसेज कर रहे हो, मतलब मैंने अभी तो मैक्सिमम आपको बताया था कि मैं ब-, थोड़ा बिजी था रहता हूँ, मतलब मैं ज़्यादा रिप्लाई नहीं दे पाता, बट जितने मेरे को मैसेज जितना मैं कर सकता हूँ मैक्सिमम दे देता हूँ रिप्लाई जब मेरे को फ्री टाइम मिलता है। तो अभी मेरे को मैंने मैसेज पढ़े कई लोगों के कि फुटबॉल टीम भेज देना, तो मैंने भेज दी। देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। आयशा अच्छा ही आएगा क्योंकि थिंक पॉजिटिव है अपनी। तो, तो बात करूँ मैं इस मैच की, तो BUR vs Leicester City. बात करेंगे हम गोलकीपर की, तो यहाँ से मैं पहला प्लेयर ले रहा हूँ एन पॉप। और आपको मैं एक चीज़, अ, क्लियरली समझाना चाहता हूँ, ध्यान से सुनना, मतलब ज़्यादा जल्दबाजी मत करना। अगर आपके पाँच छः मिनट में कुछ अच्छा होता है, मतलब पाँच छः मिनट की वीडियो देख के अगर आप जीत मिलती है आपको तो देखो। तो बात करूँगा मैं एक बे-, इन दोनों टीम्स के बीच बीस सितंबर को मैच हुआ था, मतलब कि छः महीने पहले, पाँच से छः महीने पहले, जिसमें कि इस ये वाला प्लेयर फ्लॉप हो गया था बिकॉज ओपोनेंट टीम ने चार गोल कंसीडेड कर दिए थे। ओपोनेंट टीम ने सात गोल करने की कोशिश की थी, जिसमें से कि चार में उनको सफलता मिली, बट तीन ये रोक गया था। मतलब एन पॉप की पिछले मैचेस में, शुरुआती तौर के मैचेस में गोल कीपिंग में बहुत गिरावट रही, लेकिन अगर मैं बात करूं इन दिनों की तो भाई छः महीने में एक पुराना बंदा भी इंप्रूव हो जाता है, एक एक्सपीरियंस, छः महीने का एक्सपीरियंस होल्डर हो चुका है अब ये प्लेयर, मतलब आज ये हार नहीं मानने वाला। बात करूंगा मैं डिफेंडर की, तो आगे से लूंगा पहला प्लेयर्स का नाम है टी कैस्टिन। टी कैस्टिन ने पिछले मैच में आर्सेनल के खिलाफ सोलह पॉइंट दिए थे, जिसमें कि ओपोनेंट टीम ने इनको तीन गोल कंसीडेड किए थे आर्सेनल ने, और ये बत्तीस मिनट खेला था। जिस कारण मैं आपको एक ना एक सीधी सीधी बात बताऊं तो ये प्लेइंग इलेवन में था, बट, अ, सॉरी बत्तीस मिनट नहीं नाइन्टी मिनट्स, गलती होगी गाइस मेरे से, वो कोई अनदर प्लेयर था, मेरे को ना दो चार लीग्स मिक्स हो गई, नाइन्टी मिनट सॉरी, क्योंकि डिफेंडर तो सब्सटीट्यूशन, सब्सटीट्यूशन जाता ही नहीं, सॉरी। तो मैं बात करूँ ये खेला था नाइन्टी मिनट्स, जिस कारण इसने सोलह पॉइंट्स दिए थे, और सोलह पॉइंट्स बहुत कम थे, बट कोई बात नहीं, विदाउट क्लीन शीट सोलह पॉइंट देना एक बहुत बड़ी बात है। और आगे से बात करूंगा नेक्स्ट प्लेयर की, आर परेरा ने पिछले मैच के अंदर ज़्यादा अच्छा नहीं किया, ये बहुत लिमिटेड मैचेस खेलता है, और इसने फर्स्ट मैच जो हुआ था इनका, sorry second match BUR के खिलाफ, वो इसने खेला भी नहीं था, तो इसके लिए न्यू है सीजन में। आगे से बात करूँ जे इवेंस की, तो जे इवेंस पिछले मैच में मेरे कहीं ओपोनेंट का वाइस कैप्टन था, कहीं नहीं थोड़े बहुत ओपोनेंट का, मतलब अगर मैंने दस कॉन्टेस्ट लगाए तो किसी दो तीन का, जिसमें कि ये लिटरली पिछले मैच के अंदर बुरी तरीके से फ्लॉप, क्योंकि आर्सेनल टीम दम रखती है भाई। और आगे से बात करूंगा अनदर प्लेयर की, जिसका नाम है जे टेवरोस्की, जो कि गाइस ये प्लेयर भी फॉर्म में रहता है कई बार, पर शुरुआती मैच इसने नहीं खेला, तो सबके लिए एक तरह न्यू मैच है ये। और आगे से बात करूंगा मिडफील्डर की, H Burns. H Burns is always in form, but पिछले मैच के अंदर फ्लॉप हुआ क्योंकि यूरी टिल्समैन चल पड़ा था, और यूरी टिल्समैन ना कई बार चलता है। पिछले मैच में इसने आर्सेनल के सामने बढ़िया गोल किया था, बट अगर मैं बात करूँ अपने वाइस कैप्टन की, तो काफ़ी लोग यूरी टिल्समैन के साथ जाएंगे, बट इट्स नॉट कंफर्म प्लेयर यार, कभी ये बंदा मिडफील्डिंग करता है, कभी राइट हैंड साइड मिडफील्डिंग, कभी लेफ्ट हैंड साइड, तो ये बंदा मतलब एक एक बोलते हैं ना, एक जगह हैंडल नहीं हो पाती। तो मुझे लगता है यूरी टिल्समैन को वाइस कैप्टन रखना थोड़ा सेफ तो रहेगा, बट मैं रिस्क लूंगा एच बर्निस के साथ। और आगे से बात करूँ वेस्टवुड की, ए वेस्टवुड को अगर अगर आपके अंदर थोड़ी सी भी उम्मीद है ये गोल करेगा, देन गाइस आप निकाल दीजिए उसको, क्योंकि इट्स अ मिडल मिडफील्डर का, sorry today he is a left hand side midfielder और आज इसमें असिस्ट करने की क्षमता है, but if you are thinking goal then you are wrong. और आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर की, डब्ल्यू नडीडी। डब्ल्यू नडीडी आज के मैच के अंदर चल सकते हैं, क्योंकि मैंने इस बंदे को खेलते देखा है। इसको 90 मिनट क्यों खिलवाते हैं? आपने हाँ, आपने बहुत बार सोचा होगा कि बड़े से बड़े प्लेयर की जगह सब्स्टिट्यूट आ जाता है, इसकी जगह बहुत कम आता है, तो पूछो क्यों? ये बंदा डिफेंडिंग में बहुत अच्छा है, इसको डिफेंडर में जगह नहीं मिल रही, नहीं तो ये आने वाले टाइम में आपको लिसेस्टर सिटी का डिफेंडर दिख जाएगा। बट इंस्क्रिप्शंस वॉन करने की अलग ही पावर होती है और असिस्ट भी कर सकता है आज के मैच में। आगे से बात करूँ स्ट्रेट फॉरवर्ड की, जे वाडी को यहाँ से लूँगा। वाडी पिछले मैच के अंदर फ्लॉप हुआ, बट मुझे इस प्लेयर से बहुत उम्मीद है और इसने फर्स्ट मैच फर्स्ट मैच में तो सॉरी सेकंड मैच के अंदर ये बी यू आर के खिलाफ खिलाफ फ्लॉप गया था, पर मुझे लगता है आज चल सकता है। और आगे से बात करूँ जे रॉड्रिग्यूज़ की, रॉड्रिग्यूज़ ने इनके खिलाफ एक मैच खेला था जो कि फर्स्ट हुआ था बीस सितंबर को, बट ये प्लेयर भी फ्लॉप था बिकॉज पिछले मैच में सी वुड भी था, बट वुड के ना आने के कारण, because Wood is injured, little injured है, ज़्यादा नहीं लिटिल, तो इसलिए जे रॉड्रिग्यूज़ उसकी जगह खेलेगा। और आगे से बात करूँ कैप्टन वाइस कैप्टन की, कैप्टन रहेगा Vardy and vice captain H Burnis. तो ये रही मेरी टीम गाइस, मिलता हूँ अगली वीडियो में, बाय बाय, अपना ध्यान रखें। बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नाइट मैचेस भी पोस्ट करने की कोशिश करूँगा, बस सपोर्ट करते रहो और टीम पाते जाओ गाइस, मतलब विनिंग करते जाओ। मिलता हूँ अगली वीडियो।